दोखा दड़ी करके वो जीत गए तो जीत गए अब गाउं में लोग तो ख़देड रहे हैं गाउं में जा रहे हैं तो शिपाही लेके जाते हैं अगसा है कि बुलडोजर उनी पर चलाते हैं जो भारतिय जंता पार्टी से नहीं जुड़ा है सारे माफिया चाहे आप ब्रिजभूसन सरन सिंग की बात कर लिए चाहे तमाम और भी ऐसे माफिया है बाजगाओं के सांसे तौर बड़े भू माफिया है जैसा कि आज 13 माई है और यहाँ पर सरवन कुमान निराज जो अमबेटकर जन मोर्चा के परत्यासी है अभी नामांकन करने जा रहा है क्या है पूरा मामला और यह जो नामांकन करने जा रहे हैं इनके पास क्या मैनिफेस्टो है इन सारी चीज़ों को ले करके हम चर्चा करेंगे आज 13 माई है और अमबेटकर जन मोर्चा के परत्यासी है सरवन कुमान निराला जी बास गाओ लोगसवाद छेतर से इन्होंने अपना नामांकन करने जा रहा है और क्या है उनके मुद्दे किन मुद्दों के तहतों जनता के बीच में जा रहा है क्या उनके मैनिफेस्टों में मैंशन है अन्य पार्टियों से यह कैसे अलग है इस सारे विश्वाद पर हम लोग चर्चा करेंगे फिलाल हमारे साथ एक देखती है इंसे हम लोग कुछ बात करते क्या नाम है आपको सर हमारा नाम आशी जौन है मैं महानगर अधिक्षिं अम्बेटकर जनमोर्चा का गरीब मजलूमों लाचारों की आवाज बनके काम किया सत्रा अक्टूबर का आंदोलन अगर आप रहे हूंगे तो जाने होंगे गोरकपूर के इतियास का सबसे बड़ा अंदोलन हमने किया था जो कमिशनर का रहे लेके सामने हुआ था लाखों लोग अपने दर्द को तकलीफ को अपनी पीडा को लेके उस अंदोलन पर बैठे थे और ये सरकार से लोहा ले रहे थे इस तरह की तमाम लड़ाईया फिर चाहे वो बुसवल कान देखिये जब किसी बेहन बेटी के साथ दुशकरम हुआ था तो ये भारती जनता पार्टी के लोग जो है उनका सपोर्ट कर रहे थे उस समय भी मानी शर्वन कुमान निराला जी सामने खड़े रहे हैं और पीडित को नया दिलाने का काम किये उस समय जो मुवमेंट चला था वो कहीं न कहीं आंगोलों को दबा दिया गया था और उसमें गिरफतारियां भी हुई थी इस अंदर में कुछ बताएंगे गिरफतारी तो देखी हर वो शक्स जो मजलूमों की आवाज बनता है और दो जनता का नेत्र तो करता है जनता की आवाज को बुलंद करता है उनकी तकलीफ और पीड़ा से राहत दिलाना चाता है ये सरकार जो जूटों की सरकार है जो धांदले बाजियों की सरकार है ये सर कुछ ने कुछ ऐसे स्टेंड ले ले रही है जिसे एक डर और भय का माहौल पैदा हो रहा है जी बिल्कुल यह सरकार जिस तरह से लगातार आप देख सकते हैं अभी मैं कुछ महीने पहलों को आपको कांड बटा दू जब उसवल में एक बच्ची के साथ दुशकरम हुआ था उस वहाँ के जो बासगाउं के सांसषज जी ठीटे वो दुशकरमियों के साथ खड़े थे। वनकुमान निराला जी उनकी अवाज बुलंद करने का काम किया और लगातार कर रहे हैं। प्रॉपर्टियों पे कब्जा करते हैं पैसे होप पनेशी ऑस्पिटल पे कब्जा करने गया तो पब्लिक इनको भागा दी थी तो भारतिये जनता पार्टी के जो नेत्रित कर रहे हैं नेता ये खुद माफिया है और उन लोग में जो वासिंग मसीन की तरह काम करती है भारत कि सरवड कुमार निराला पे से नमांकर करने चाह रहे हैं ये प्रुवांचल का पहला ये इतिहास का पहला पर्चादा आखिलाए जो सरवड कुमार निराला जी के लिए जादा गाउं के लोग आये हुए हैं बाद मोचेतर से ऐसा कभी नहीं किसी भी प्रत्याजी के साथ नहीं हुआ है जो सरवर्ण कुमान निराला जी के साथ हो रहा है अगर बात तरह है कि इसमें जो लड़ाई है सरवर्ण कुमान निराला की तीन तीन बार वो सांसद राचुके हैं भाजपा के टिकेट पे दुबारा उनको टिकेट मिला है तो कितना चुनोती पूर्ण रहे गई है उनका उनका कोई चुनोती ही नहीं है अब अपने अगर ब् निर्दल लड़ रहे हैं और आप देखिए जंता देखिए समाथ देखिए कि मतलब कितने लोग डेड़ सो से ज्यादा गाओं के लोग उनके परचा दाकिला में सामिल हुए अभी लोग आई रहे हैं तो उनका कोई नहीं है बस पार्टी है दोखा दड़ी करके वो जीत ग होगी है और यह नेता जंता के वज़ा से बड़ा बनता है और निशित दोर्पा अगर नेत्रीतों करने की बात करें तो कहते हैं पर बात करें जो सरकार की नीतियां है जो बता रहे कि हमने यह सारी चीज़े काम करेंगे नहीं की बताइए वो 80 करोड जनता को रासन देने की बात करना है रोजगार बना दी ए वो गुलाम बना दी ए 80 करोड लोगों को नोकरी तो नहीं दिया असी करोन लोगों को उन्होंने सिच्छा तो नहीं दिया, आप बताई ये कलम किताब जितने भी ले लिजी, दास उर्पिया की पेन लेने दाएंगे, दूर्पिया भी आपको धियर्टी देना परदा, ये पहले भारत का पहला एक देश है, जहां पे किताबों पेन लगा, ज क्या कि यह जो सिच्छा मित्र हैं, उनका भी 40,000 मिलता था, 10,000 पर मजबूर कर दिये, तो आप नौकरी की बात कहां कर रहे हैं, राम मंदिर की बात क्या कर रहे हैं, मंदिर मस्जित, मंदिर मस्जित अगर छोड़ दिया जाए, हिंदू मुसलिम छोड़ दिया जाए, उनक कर देते हैं उन्हों ने जाती बात पहलाया है और कुछ काम नहीं किया है तो उन्हें महांगाई तो नहीं दिखाए देती है लेकिन कहीं नहीं कहीं जाती है जरूर पहलाने का मैं आपके चैनल के माध्यम से सहरी बास घंता से मैं एपिल करूँगी कि सरवरकुमान निराला ज्यी पीछनस समाज के लिए उन्हाज दो बार जेल भी गये समाज के लिए वह समाज के अदिकार के लिए समाज के भपी से लिए हान कर वहर угर सरकार के सामने संब्स emis के लिए लड़ रहे हैं इसलिए सरवर कुमान निराला जी को ज्यादा ज्यादा भारी संख्या में आप मत वोट दीजिए वोट दे करके उनको वीज़ई बनाए धन्यवाद लड़ते रहे हैं अब जंदा अपना वादा कितना निभाती है और कितना इनके साथ खड़ी होती है यह चुनाव की तारिक करेंगी अमबेटकर जन्मोर्चा के राष्टिया ध्याच है सर्मान कुमान निराला जी अपरचा दाखिला करके आ रहा है आए हम लों इनसे बात करते हैं किन मुद्दों को लेकर जंता की पीछ में जंता के बीच में मुद्दे ही मुद्दे है अगर मैं सांसाथ बनता हूं तो उत प्रदेश के जितने भी गरीब हूं महीन लोग हैं वहर परिवार को हम एक एकड़ जमीन दिलाएंगे यह हमारा पहला मकसद है अभी तक आप बास गाओं जो क्यार अच्छी सीट है लगातार प्रशार कर रहे थे बसपा के टिकेट पर और आयन मोकिवा आपका टिकट काट बहँजी बताएंगे क्यों काटी क्योंकि जिस आदमी को बहंजी ने टिकट दिया है वह भाजपा का भेजा हुआ दूत है जो बहुजन समाज पार्टी में आया हुआ है क्योंकि इसके पहले वह मोहन भागवत की जर्म दिन पर मिठाईयां बाट रहा है नहन्दर मोदीके सबका साथ सबका विकास का पोश्टर लगा रहा था सब फिर सपा में गया तो कुल मला कि वह भाजपा का भेजा हुआ दूत है बोजन समाज पाटी में टिकट भेंजने क्यों दिया बहंजी बताएंगे जहां तक 400 पार का नारा दे रहे हैं इसमें कितने सत्यता नजर आ रही है जितने बाजपा के परचासी परचार करने जा रहा है तो जनता तो इस बार इनको खदेड रही है संघर्ष के आधार पर मैं जनता से पील करूंगा मेरा साथ ने जो बरसाती मेड़क है जो चुनाओं में सिर्फ दिखते हैं चुनाओं के पहले नहीं दिखते हैं उन लोगों को जबाब देने की ज़रुवत है और एक तरफ गरीब का बेटा है एक तरफ धन पसू लोग है जो इस चुनाओं में मैदान में हैं